हलो बच्चो आज हम रिमचिम पुस्तिका से पाठ आठ चूहों म्याओं सो रही है कविता को पढ़ेंगे और समझेंगे पाठ आठ चूहों म्याओं सो रही है बच्चो यह कविता बिल्ली और चूहे की है आएए इस कविता को पढ़ें और समझें घर के पीछे छट के नीचे पाउं पसारे पूँच सवारे देखो कोई मोसी सोई नासों में से सासों में से घर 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 हो रही है चूहों म्याओं सो रही है बिल्ली सोई खुली रसोई भरे पतीले चने रसीले बच्चों आएए इस कविता के अर्थ को समझें घर के पीछे छट के नीचे पाउं पसारे पूँच सवारे चूहे कह रहे हैं आज बिल्ली मोसी घर के पीछे और छट के नीचे पाउं पसार कर अपनी पूँच सवार कर सो रही है देखो कोई मोसी सोई नासों में से सासों में से घर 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 हो रही है चूहों म्याओं सो रही है चुहे कह रहे हैं देखो मोसी सो रही है और उसके नाग से और साथ से घर घर जैसी आवाज आ रही है वो गैरी नीन में सोई हुई है बिल्ली सोई खुली रसोई भरे पतीले चने रसीले बिल्ली सोई हुई है और रसोई खुली हुई है रसोई में चने भरेवें पतिले में उल्टो मटका देकर जटका जो कुछ पाओ चटकर जाओ आज हमारा दूद दही है चूहो म्याओं सो रही है मूच मरोडो पूच सिकोडो नीचे उत्रो चीजे कुत्रो आज हमारा राज हमारा करो तभाई जो मन चाही आज मची है चूहा साही डर कुछ भी चूहों को नहीं है चूहों म्याओं सो रही है उल्टो मटका देकर जटका जो कुछ पाओ चटकर जाओ चूहे बोल रहे हैं कि मटके को उलट लो जोड से जटका देकर और जो कुछ उसमें मिलता है उसको चट कर जाओ आज हमारा दूद्ध ही है चुहो म्याओं सो रही है आज सारा दूद्ध ही हमारा है क्योंकि बिल्ली तो सो रही है मूच मरोडो, पूँच सिकोडो नीचे उतरो, चीजे कुतरो मूच को मरोडो और अपनी पूच को सिकोडो नीचे उतराओ और सारी चीजों को कुतरो आज हमारा राज हमारा करो तभाई जो मन चाही क्योंकि आज का दिन हमारा है और राज हमारे ये राज चल रहा है जो मन कर रहा है वही करो आज मची है चुहा साही आज घर में चूहा साही मची वी है चूहों का राज चल रहा है डर कुछ भी चूहों को नहीं है क्योंकि बिल्ली सो रही है बच्चों ये कवीता आपको समझ में आई कवीता को पढ़िए और इसके आर्थ को समझे धन्यवाद